कंप्यूटर का सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मेमोरी है वो दो मेमोरी है, ठीक है। एक आपका कौन सा है रैम, एक है दूसरा ROM. तो आज जो हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं वो कौन सा है हमारा ROM. अब सबसे पहले आखिर ये ROM होता क्या है। देखो ROM का ना, अगर आप रेलवे वगैरह का एग्ज़ाम अगर देते हो, अगर आप यूपीएसआई का भी अगर पेपर प्रीवियस पेपर उठा के देखोगे तो वहाँ से आपको रैम का फुल फॉर्म पूछ लेता है, ROM का फुल फॉर्म पूछ लेता है, लेकिन आजकल ये सब नहीं आता है, ठीक है। कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। अगर आप रैम और ROM का बस फुल फॉर्म रट के जाओगे तब तो आप सरकारी नौकरी छोड़ दो, फिर आपके लिए सरकारी नौकरी फिर नहीं है। अगर आप डिटेल में पढ़ोगे तभी आपको कोई नौकरी लग सकता है। मैं आपको सीरियस बात बताता हूँ। अभी जस्ट अभी कुछ दिन पहले 2023 में एमटीएस का फॉर्म भराया है, और आपको पता है ना एमटीएस का फॉर्म का क्वालिफिकेशन क्या होता है, क्लास 10। और आपको जान के हैरानी होगी लगभग 60 लाख फॉर्म गिरे हैं, ठीक है। तो ये है सच्चाई। तो अपने आप को सच्चाई से आप रूबरू करवाओ। अगर आप हमेशा अंधकार में रहोगे तो फिर नौकरी लेना इम्पॉसिबल है आपके लिए। इसीलिए प्रीवियस ईयर पेपर आप ढूंढो कि आखिर क्या क्वेश्चन आ रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग आप प्रिपरेशन करो, नहीं तो सरकारी नौकरी इस ज़िंदगी में नहीं लगने वाली है। मैं आपको ब्लेटेंटली बोल रहा हूँ और ये सच्चाई है। बहुत सारे टीचर आपको कुछ ना कुछ बोल देंगे, बहला फुसला देंगे, ये पढ़ लो वो पढ़ लो, एक फुल फॉर्म बस पढ़ के चले जाओ, रैम का फुल फॉर्म पढ़ लो, ROM का फुल फॉर्म पढ़ लो। एक बात बता रहा हूँ ना, ये सब एग्जाम में कभी नहीं आएगा। ये आज से 10 साल पहले आया करता था, लेकिन आज का कंपटीशन अलग हो गया है, ठीक है। इसीलिए कंटेंट पे फोकस कीजिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए और डिटेल में कोई भी चीज़ पढ़िए, ठीक है। तो अभी स्टार्ट करते हैं ये वाला बात। देखो ROM का जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है आपका, रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। और लगे हाथ में आपको रैम का भी बता देता हूँ। रैम का जो फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। तो ये आपका होता है क्या, एक होता है रीड ओनली मेमोरी, एक रैम का क्या होता है आपका रैंडम एक्सेस मेमोरी। अब देखो ये ROM का मतलब क्या होता है, मैं ये बताता हूँ। ROM जो होता है ना वो basically non volatile in nature होता है। अब ये नॉन वोलेटाइल इन नेचर क्या होता है, नॉन वोलेटाइल इन नेचर का ये मतलब हुआ ये आपके कंप्यूटर से ये कभी ख़त्म नहीं होगा जब तक जो कंपनी इस कंप्यूटर को बनाई है वो डिलीट ना करे। लेकिन यहाँ पर भी एक्सेप्शन है, आजकल ऐसा होने लगा है कि ये नॉर्मली भी डिलीट हो जाता है, लेकिन फिर भी हम लोग इसको नॉन वोलेटाइल इन नेचर कहते हैं, क्योंकि ये बहुत डिफ़िकल्ट होता है इसको जो भी ROM के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन रखा हुआ है उसको डिलीट करना। मैं आपको इसके टाइप्स के अंदर बताऊंगा तो वहाँ पर आपको अच्छे से क्लियर होगा। बस आप अभी आप ये देख लो, ये नॉन वोलेटाइल इन नेचर होता है, ठीक है। और ये बेसिकली कहाँ पर होता है मैं आपको बताऊं तो जो रैम होता है ना और जो ROM होता है, ये दोनों आपको मदरबोर्ड में मिलेंगे। और मदरबोर्ड बेसिकली कहाँ पर होता है, मदरबोर्ड आपका सीपीयू के अंदर होता है। इसीलिए मैंने आपको अभी से पाँच मिनट पहले बताया था, जो primarymemory होती है वो सीपीयू के कोऑर्डिनेशन में काम करती है, ठीक है। इसीलिए मैंने आपको बताया था जो primarymemory होती है वो सीपीयू के कोऑर्डिनेशन में काम करती है, लेकिन secondarymemory सीपीयू के कोऑर्डिनेशन में काम नहीं करती है। अगर आपको गाना स्टोर करना है, अगर आपको फ़ोटो स्टोर करना है, अगर आपको वीडियो अपना डाउनलोड करके उसको बाद में देखना है, तो उसमें सीपीयू का क्या ज़रूरत है? कोई ज़रूरत नहीं है, कोई रोल नहीं है। तो इसीलिए मैंने आपको वहाँ पर ये सब चीज़ के बारे में बताया था, ठीक है। तो मैं आपने आपको बताया कि ये कहाँ पर होता है बेसिकली ROM, ये मदरबोर्ड में होता है, ठीक है। मदरबोर्ड अगर आपका, जैसे आप फ़ोन चलाते हो, ठीक है, अगर आपका मदरबोर्ड ख़राब हो गया ना तो फ़ोन आपका कोई काम का नहीं रहा। वैसे ही अगर आपका ROM और रैम ख़त्म हो गया तो आपका कंप्यूटर या लैपटॉप कोई काम का नहीं रहा, ठीक है। ना ही आप अगर फ़ोन भी में भी मदरबोर्ड अगर ख़राब हो गया तो भी वो कोई काम का नहीं रहा, ठीक है। तो यही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ROM के बारे में मैंने बताया, लेकिन मैं आपको अच्छे से पहले और बताता हूँ। देखो जो कंपनी है ना, फॉर एग्जांपल इंटेल कंपनी है, ठीक है, या फिर आपका लेनोवो एक कंपनी है, एचपी एक कंपनी है जो लैपटॉप वगैरह बनाती है, ठीक है। अब वो कंपनी क्या करती है ना कि कुछ प्री डिफाइंड इंफॉर्मेशन, कुछ ऐसा चीज़ वो कंप्यूटर को ऑलरेडी बता के रखी है कि भैया आप अगर ये करोगे तो ये होना ही है। जैसे फॉर एग्जांपल आप माउस से डबल क्लिक करते हो तो आपका दिस पीसी या फिर माई कंप्यूटर खुल जाता है। तो ये क्या है, ये कंपनी ने कंप्यूटर को ऑलरेडी बता के भेजा है कि आप ये क्लिक करोगे, माई कंप्यूटर को पे क्लिक करोगे तो वो माई कंप्यूटर ही ओपन होगा, ठीक है। अगर मैं आपको एक एग्जांपल और देता हूँ, अगर आप इंटरनेट खोलना चाहते हो, आप माउस से जाके उस पर क्लिक करोगे, डबल क्लिक करोगे तो इंटरनेट ही खुलेगा, कोई मोजिला फायरफॉक्स और ये सब चीज़ नहीं खुलेगा। अगर आप इंटरनेट का गूगल क्रोम खोलोगे तो गूगल क्रोम ही खुलेगा। अगर आप अगर आप ये ये कट वाले साइन पे अगर क्लिक करते हो तो ये कट ही होगा, उसके अलावा कुछ और नहीं होगा। तो यही होता है प्री डिफाइंड चीज़ें, वो कंप्यूटर ने आ, वो कंपनी ने कंप्यूटर को ऑलरेडी बता कर रखी है। और ये सारा चीज़ कहाँ पर स्टोर रहता है? ये सारा चीज़ आपका ROM के अंदर स्टोर रहता है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है कंपनी जो बनाई है उसको कुछ सिखा कर भेजती है, ठीक है। मैं आपको एक एग्जांपल और देता हूँ। जैसे हमारे हिंदू समाज में या फिर हमारे इंडियन सोसाइटी में क्या होता है, लड़की की शादी हो जाती है, वो अपने पति के घर चली जाती है, तो उसके माता-पिता ना उसको कुछ एटिकेट सिखा कर भेजते हैं कि अपने बड़ों का ऐसे आदर करना, जो अपने पति है उसकी आपको सेवा करनी है, आपको कुछ भी हो जाए आपको अपने मायके नहीं आना है। तो ये सारा क्या है, ये सारा कुछ प्री डिफाइंड इंफॉर्मेशन है जो कि लड़की के माता-पिता ने उनको सिखा कर भेजा है कि आपको ये करना है, आपको बड़ों का आदर करना है। तो ये क्या है, ये सारा प्री डिफाइंड इंफॉर्मेशन है, ठीक है। तो यही यहाँ पर बताया गया है कि ये प्री डिफाइंड इंफॉर्मेशन जो है वो मैंने कंप्यूटर को बता दी। अब कंप्यूटर, अगर आप ये प्रोग्राम को, अगर ये चीज़ करोगे तो वही चीज़ होगा, उसके अलावा कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो वही है, जो कंपनी ने लिख कर भेजा है, भेज दिया है, उसको आप मिटा नहीं सकते। मैंने आपको बताया ही, ये नॉन वोलेटाइल नेचर होता है, आप इसको जल्दी मिटा नहीं सकते हो, बट कुछ चीज़ों में आप फेरबदल कर सकते हो। मैं आपको आगे टाइप्स के अंदर बताऊंगा, ठीक है। जैसे माउस से आप डबल क्लिक करोगे वीडियो प्लेयर पे तो वीडियो प्लेयर ही ओपन होगा। अगर माई कंप्यूटर पे क्लिक करोगे तो माई कंप्यूटर ही ओपन होगा, ठीक है। अगर आप कटिंग वाले पे साइन करोगे तो वही होगा, कट ही होगा आपका प्रोग्राम जो भी आपने ओपन कर रखा है। तो यही होता है बेसिकली ROM, ठीक है, यही होता है ROM. अब मैं आपको थोड़ा, आ, मैंने आपको ROM बता दिया, अब मैं आपको रैम बताऊंगा। सबसे पहले आप क्या करो, इसको नोट डाउन कर लो, ठीक है। आप नोट डाउन करो, मैं आपको रैम बता रहा हूँ अभी। आखिर ROM के कितने टाइप्स होते हैं उसको जानते हैं, ठीक है। बेसिकली देखो, ROM के ना तीन टाइप्स होते हैं। कौन-कौन आप यहाँ पर देख सकते हो। एक हो गया आपका कौन सा, पी ROM, दूसरा हो गया ई पी ROM, तीसरा हो गया डबल ई पी ROM. अब आपके लिए ये फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी अच्छे वाले एग्जाम में, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप ई पी एफ ओ वगैरह का एग्जाम अगर दोगे तो वहाँ पर ये ये पूछ लिए जाते हैं कि आखिर इसका फुल फॉर्म क्या होगा, टाइप्स के भी सीजीएल में भी ये पूछ लिया जा सकता है। तो आप देख सकते हो पी ROM, पी ROM क्या हो गया, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। उसके बाद ई पी ROM का इरेजेबल प्रोग्रामेबल ROM, यानी erasable programmable read only memory, ठीक है। अब देखो डबल ई पी ROM का क्या हो गया, इलेक्ट्रॉनिक इरेजेबल प्रोग्रामेबल ROM, ठीक है। अब देखो ये जो ई पी ROM है ना और डबल ई पी ROM है, इसको आप चेंज कर सकते हो। जैसे कि इरेजेबल प्रोग्रामेबल ROM, इसका मतलब भैया यहाँ इरेज, इसका मतलब कुछ मिटाने मिटाने के जैसा कुछ लग रहा है, ठीक है। तो आप जो है ना उसको इरेज कर सकते हो, बट कंडीशन यहाँ पर ये है, आपको यहाँ पर इरेज करने के लिए यूवी रेज का यूज़ करना होगा। यहाँ आप देख सकते हो चेंज कर सकते हैं यूवी रेज से, बट डिफिकल्ट है, ठीक है। यूवी रेज से आप चेंज कर सकते हो बट ये डिफिकल्ट है। और ये जो डबल ई पी ROM है ना, ये आराम से चेंज हो सकता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये आराम से चेंज हो सकता है। मैं आपको एक एग्जांपल और बताता हूँ। आप फॉर एग्जांपल आज के दिन आपने अपना कंप्यूटर ऑन किया, उसमें आपने आपका जो डेट है आपने वो मेंशन कर दिया है, उसके बाद साथ ही साथ आपने उस टाइम भी मेंशन कर दिया है, और आज से जब पंद्रह दिन के बाद खोलोगे ना आप अपना कंप्यूटर, वो ऑटोमेटिकली आपका टाइम ठीक हो जाएगा, ऑटोमेटिकली आपका डेट भी जो दस दिन के बाद जो डेट था, जो डेट जिस दिन आपने खोला है वो ऑटोमेटिकली सब हो जाएगा। वो क्या है, इसीलिए मैंने आपको बताया था कि ROM को आप जो है वो चेंज बहुत कर सकते हो, लेकिन काफ़ी डिफ़िकल्ट है। लेकिन कुछ ROM ऐसा भी होता है ना, कुछ चीज़ें जो ऑटोमेटिकली वो चेंज हो सकती है और आप भी उसको चेंज कर सकते हो। तो यही होता है। मैंने आपको अच्छे तरीके से, होलिस्टिक तरीके से ROM के बारे में बताया। अब जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो रैम के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो आप सबसे पहले इसको नोट डाउन करो, मैं आपको रैम के बारे में बताऊंगा, ठीक है। चलो आप लिखो पहले इसको।